अर्जुन उवाच प्रकृतिं पुरुषं चैव क्षेत्रं क्षेत्रज्ञमेव च एतद् वेदितुमिच्छामि ज्ञानं ज्ञेयं च केशव। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के तेरहवें अध्याय का, आप कह सकते हैं कि पहला या शून्यवा श्लोक है। तो ये जो श्लोक है ये भगवद गीता के कुछ संस्करणों में हमें देखने को मिलता है, किंतु कुछ संस्करणों में ये श्लोक नहीं होता है। अब क्योंकि हम गीता को पूर्ण रूप से यहाँ पर समझना चाहते हैं तो इसलिए पूर्णता को ध्यान में रखते हुए हमने इस श्लोक को यहाँ पर सम्मिलित किया है। वैसे आप यदि देखें तो बहुत सी गीताओं के ऐसे संस्करण मिल जाएंगे जहाँ पर कि ये श्लोक आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो क्योंकि ऐसा है, इस कारण से हमने इसको यहाँ पर शून्यवा श्लोक कहा है, क्योंकि ये कुछ संस्करणों में हमें देखने को नहीं मिलता। तो जैसे ही कहा जाता है कि भगवद गीता में 700 श्लोक हैं, तो यदि हम 700 श्लोक मान के चलें तो उस गीता में ये श्लोक नहीं होता है। यदि आप बोलें कि गीता में 701 श्लोक हैं तो तब उस स्थिति में ये श्लोक होता है। तो जो भी है, पूर्णता के लिए हम इस श्लोक को यहाँ पर सम्मिलित कर रहे हैं। तो आइए इसका अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले इसके शाब्दिक अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अर्जुन उवाच, अर्थात अर्जुन बोले, प्रकृतिम पुरुषम चैव, अर्थात प्रकृति और पुरुष तथा क्षेत्रम क्षेत्रज्ञमेव च, अर्थात क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ को भी, एतद् वेदितुम इच्छामि, अर्थात ये जानने के लिए उत्सुक इच्छुक हूँ, ज्ञानम ज्ञेयम च केशव, अर्थात ज्ञान और ज्ञेय को हे केशव। तो भगवद गीता का जो तेरहवां अध्याय है उसको अर्जुन यहाँ पर आरंभ कर रहे हैं श्री कृष्ण के लिए एक प्रश्न रख करके। तो वो कहते हैं कि आप मुझे ये बताइए कि प्रकृति और पुरुष तथा क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ क्या होते हैं, इनको जानने का मैं इच्छुक हूँ। मैं यह जानना चाहता हूँ कि क्या ज्ञान है और क्या जानने योग्य है, क्या ज्ञेय है।
ज्ञान की वस्तु क्या है। तो यहाँ पर इस श्लोक से जो हमें समझ में आता है वो ये है कि अर्जुन अब ज्ञान की ओर अपना ध्यान केंद्रित कर रहे हैं और वो श्री कृष्ण से ज्ञान के संबंध में प्रश्न पूछ रहे हैं कि ज्ञान क्या है, क्या ऐसा है जिसको कि आप ज्ञान कहेंगे, क्या ऐसा है जिसको कि आप वास्तव में कहेंगे कि यही है जो कि जानने योग्य है, ज्ञान है ये। तो भगवद् गीता के यदि आप अध्यायों को देखें तो जो भगवद् गीता के पहले छह अध्याय हैं वह मूल रूप से कर्मयोग की ओर ध्यान केंद्रित करते हैं कि किस प्रकार से व्यक्ति को निष्काम कर्म करना चाहिए। उसके आगे के जो फिर छह छह अध्याय हैं, यानी सातवें से लेकर बारहवें अध्याय तक, वह आप देखिए यदि ध्यान दें तो उस पर भक्ति योग की ओर उसमें एक आपको जो ध्यान दे रहे हैं वो वो अध्याय वो भक्ति योग की ओर दे रहे हैं, तो वहाँ पे आपको भक्ति योग देखने को मिलता है। पर जो अंतिम छह अध्याय हैं, तेरह से लेकर अठारहवें अध्याय हैं, आप देखेंगे कि वह ज्ञान की ओर केंद्रित है। तो उसी के विषय में हम देख सकते हैं यहाँ पे कि ये प्रश्न रखा जा रहा है कि क्या प्रकृति है, क्या पुरुष है, तो ये सांख्य योग से संबंधित है। और वो पूछ रहे हैं कि मैं जानना चाहता हूँ कि क्षेत्र क्या है और क्षेत्र को जानने वाला अर्थात क्षेत्रज्ञ कौन है और क्या ज्ञान है और क्या ज्ञेय है। तो अब आगे के जो श्लोक होंगे उसमें हम ज्ञान योग को देखेंगे कि किस प्रकार से ज्ञान योग है। और जब आप देखेंगे कि इन तीनों में यदि आप देखें तो जो अंतिम लक्ष्य है वो एक ही है और तीनों एक ही की ओर जाते हैं। तो उनका अध्ययन अध्ययन हम अगले श्लोकों में करेंगे। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।